स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Economy Today और वक्त हो चला है आज का जो टॉपिक है उसको इंट्रोड्यूस करने का। और Economy Today यानी आपकी ज़िंदगी से जुड़े हर आर्थिक मुद्दों की पड़ताल करता हमारा नया कार्यक्रम सीधे आपसे जुड़ते हुए। और आज का मुद्दा है Aadhaar based बैंकिंग ट्रांजैक्शन। अगर इस कार्यक्रम का हिस्सा बनना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि आप आधार के जरिए कैसे बैंकिंग लेन देन कर सकते हैं तो बहुत ही आसान है। हैशटैग Economy Today का इस्तेमाल कीजिए, अपना सवाल कीजिए। और आज के प्रोग्राम में जो आपका सवाल है ये इसी मुद्दे से जुड़ा होना चाहिए। आपको बताएँ कि अगर आप जीमेल के जरिए इस कार्यक्रम में शामिल होना चाहते हैं तो भी आप इस कार्यक्रम का हिस्सा बन सकते हैं और बहुत ही आसान है। अगर आप जीमेल आईडी नोट करना चाहते हैं economy today dot D D news at the rate Gmail dot com का इस्तेमाल कीजिए। और अगर आपके पास कोई भी सवाल है इस मुद्दे से जुड़ा हुआ तो आप में इस कार्यक्रम में सवाल कर सकते हैं सीधे। अजय भूषण पांडे जी जो कि सीईओ हैं यू आई डी ए आई के, इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में आ चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे खास कार्यक्रम Economy Today की। और ये प्रोग्राम हम आपके लिए इसलिए लेकर के आए हैं क्योंकि बहुत सारे तरीके हैं कैशलेस ट्रांजैक्शन के, और एक तरीका ये भी है कि आपके पास बैंक अकाउंट के साथ साथ अगर सिर्फ आधार नंबर है तो भी आप एक आधार से दूसरे आधार नंबर पर अपने जो बैंकिंग है उसको उसका लेन देन कर सकते हैं। और कैसे ये तकनीक बदलने जा रही है, इन तमाम पहलुओं पर चर्चा करेंगे। और इससे बढ़िया हमारे साथ इस कार्यक्रम में मेहमान हो नहीं सकते हैं। पांडे जी, एक बार फिर से आपका स्वागत। और <clears throat> सबसे पहले तो हमें ये बताएँ कि ये जो तैयारी थी आपकी वो कब से चल रही है और आधार के ज़रिए कैसे आप मोबाइल और बैंकिंग को जोड़ने जा रहे हैं और कब तक हम फुल फ्लेज्ड तरीके से इस सेवा को आम आदमी के लिए पहुंचता हुआ देख पाएंगे।
देखिए, जहाँ तक कि आधार का सवाल है तो आधार का कार्यक्रम 2009 से चालू हुआ।
हम्म।
पहला आधार कार्ड हम लोगों ने देश में 2010 में दिया और उसके बाद से आ, आज तक करीब देश में करीब 109 करोड़ लोगों को आधार हम लोगों ने दे दिया है।
ठीक है।
और आधार एक सिर्फ एक आइडेंटिटी ही नहीं है, इन द सेंस कि आप कहीं पर जाते हैं, आपको अगर किसी कहीं पर अगर अगर अपनी पहचान अगर सिद्ध करनी है तो आपको अपना आई कार्ड दिखा सकते हैं, आधार कार्ड दिखा सकते हैं। लेकिन इसके अलावा आधार ने क्या किया है कि पूरे आधार में एक ऑथेंटिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर इस्टेब्लिश किया है। उसके तहत अगर आप जाइए कहीं भी, अपना आधार नंबर दीजिए और अपना अंगूठा दीजिए, आपकी आइडेंटिटी वहाँ पर इस्टेब्लिश हो जाती है।
हम्म।
इसी आइडेंटिटी जो इस्टेब्लिश करने का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जिसे हम ऑथेंटिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर बोलते हैं, इस ऑथेंटिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर का ही उपयोग हम अब हम कैशलेस जो जो अभियान चला है उसमें हम लोग उसका उपयोग करने जा रहे हैं।
ठीक है।
ठीक है।
तो अब ये जो कार्यक्रम है ये ऑलरेडी पिछले करीब ढाई साल से गांव में हमारे जो करीब करीब एक लाख दस हज़ार बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट वो एक माइक्रो एटीएम लेकर के, जिसमें कि आधार का एक बायोमेट्रिक स्कैनर लगा रहता है, फिंगरप्रिंट स्कैनर लगा रहता है, उसके तहत गांव-गांव में जा करके लोगों का आधार नंबर ले लेता है, वो उसका फिंगरप्रिंट लेता है, उसका आधार नंबर ऑलरेडी किसी न किसी बैंक अकाउंट से लिंक्ड है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद वो बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट या तो उसको पैसे दे देता है, क्योंकि गांव-गांव में तो बैंक ब्रांच है नहीं, गांव-गांव में एटीएम है नहीं, तो इसलिए जो बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट है वो इस तरह से करता था।
जी। जी।
और ये करीब करीब आज के दिन में पिछले तीन साल से करीब करीब रोज छः से सात लाख लोग इसका लाभ उठा रहे हैं।
मतलब लोग बात, ये सिस्टम था, बात नहीं हो रही थी इस चीज़ पे।
यस यस अब हम लोगों ने क्या किया है कि इसी को थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया है। अब ये है क्या कि चूंकि अब हमें इतने बड़े पैमाने पर देश में कैशलेस का अभियान चलाना है, हर दुकानदार के पास एक ये वो डिवाइस होनी चाहिए।
जी। जी।
एक लाख दस हज़ार बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट के के पास ही क्यों है, ये तो हर दुकानदार के पास होनी चाहिए।
हम्म।
अब हर दुकानदार के पास हम ले कैसे जाएं? पूरे देश में अगर देखा जाए तो पूरे दुकानदारों की संख्या करीब कहा जाता है कि, कि करीब चार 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 साढ़े चार करोड़ है।
चार साढ़े चार लाख करोड़। हम्म।
तो हम लोगों ने क्या किया है कि ये जो माइक्रो एटीएम है उसको हमने थोड़ा सा उसका स्वरूप बदल दिया है।
हम्म।
अब ये देखिए कि कोई भी स्मार्टफोन हो, अगर एंड्रॉयड बेस्ड स्मार्टफोन हो, इसमें हमने एक बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट स्कैनर अटैच कर दिया है।
हम्म।
ठीक है। अब दुकानदार के पास एक इस तरह का ही, अब दुकानदार के पास मतलब कि काफ़ी संभावना है कि उनके पास एक स्मार्टफोन होगा, या तो स्मार्टफोन वो ले लेंगे, क्योंकि देश में करीब अभी पूरे देश में करीब तीस करोड़ स्मार्टफोन ऑलरेडी हैं देश में।
होगा। जी जी।
ठीक है। और इसकी कीमत भी कम होती जा रही है, स्मार्टफोन की कीमत भी कम होती जा रही है। तो अब इस स्मार्टफोन के साथ अगर ये अगर बायोमेट्रिक डिवाइस अगर अटैच कर दें तो ये एक एक्चुअली एक आधार का एक POS device, point of sale device बन जाता है। अब इसमें अगर दुकानदार अगर दुकानदार के पास कोई गया, अगर दुकानदार से उसने कुछ पचास रुपये की चीज़ खरीदी, तो अब दुकानदार के पास अगर ये स्मार्टफोन हो और ये बायोमेट्रिक अगर अटैच हो, तो जो खरीदार है, जो कस्टमर है, वो अपना आधार नंबर देगा, अपना अंगूठा देगा और कितना अमाउंट पे करना है वो लिखा रहेगा।
या पॉइंट ऑफ ट्रांजैक्शन
और जैसे ही अंगूठा दबाएगा वो उसके आधार से जो बैंक अकाउंट लिंक्ड है उसके अकाउंट से पैसे निकल करके वो दुकानदार के अकाउंट पर चला जाएगा।
सीधे उसके बैंक से ट्रांसफर। ये बहुत बड़ी क्रांति आप करने जा रहे हैं पांडे जी, लेकिन ये बताएं कि ये जो छोटा सा आपने लाल रंग का ये जो एपरेटस है जिसे आपने एक एक पिन के ज़रिए मोबाइल के साथ जोड़ रखा है, ये चीज़ क्या आप ही बना रहे हैं? इसको कैसे कोई दुकानदार अगर चाहे तो इसको कैसे ले सकता है?
नहीं देखिए, जहाँ तक कि स्मार्टफोन का सवाल है तो स्मार्टफोन तो देश में उपलब्ध है ही है।
हाँ, ऑब्वियसली उनके पास है।
अब ये जो इसको हम लोग कहते हैं फिंगरप्रिंट स्कैनर, ये फिंगरप्रिंट स्कैनर अभी पूरे देश में काफ़ी संख्या में उपलब्ध है।
ठीक है। हम्म।
इसमें अनेक कंपनियां हैं, मतलब कम से कम सात आठ दस कंपनियां तो हिंदुस्तान में ही हैं। वो हिंदुस्तान में ही बनता भी है, यही ये हिंदुस्तान में ही बनता है।
अच्छा, मेक इन इंडिया प्रोडक्ट।
हाँ, मेक इन इंडिया प्रोडक्ट है ये। और ये इसकी कीमत अभी चूँकि अभी अभी तक उसकी कीमत करीब कहा जाता है कि करीब दो हज़ार रुपये के आसपास है। हम्म। लेकिन यदि अगर वॉल्यूम बढ़ेगा, अगर मास प्रोडक्शन होगा तो शायद इसकी कीमत हो सकता है कि कुछ आ, आ, आए कुछ महीने में शायद हो जाए कि हज़ार रुपये पे आ जाए या हम्म।
मास प्रोडक्शन होगा तो और
उससे भी कम हो जाए। तो ये एक affordable point of sale device है जिस जो कि हर दुकानदार इसको अफोर्ड कर सकता है और गांव-गांव में लग सकता है। और दूसरी बात कि इसको ये Aadhaar enable payment system, Aadhaar pay जो हम कहते हैं, आधार पे करने के लिए कोई बहुत ये काफ़ी हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन की भी ज़रूरत नहीं है, ये टू जी पे भी चलता है, शायद थ्री जी की भी ज़रूरत नहीं है इसमें।
हम्म अच्छा। हम्म।
तो इस तरह के ये जो गांव में अगर लगाना है, छोटे छोटे शहरों पे लगाना है, तो उसके लिए काफ़ी उपयोगी है।
हम्म
एक चीज़ मैं और स्पष्ट कर देना चाहूँगा यहाँ पर कि देखिए देश में करीब अगर देखें पूरी आबादी में तो करीब 20 से 25 करोड़ लोगों के पास स्मार्टफोन है, वो डिजिटली लिटरेट हैं, वो तरह तरीके से अपने credit card, debit card, mobile wallet और इन सब चीज़ का उपयोग करके वो अपना पेमेंट कर सकते हैं।
हम्म
करीब देश में करीब दूसरा वर्ग है जो कि करीब 40 करोड़ है जिनके पास फीचर फ़ोन है।
बिल्कुल।
अब वो फीचर फ़ोन का काफ़ी इस्तेमाल यूएसएसडी या जो बाकी अन्य तकनीक है उसके द्वारा भी वो कर सकते हैं।
उसके ज़रिए कर रहे हैं।
लेकिन देश में करीब 30 करोड़ ऐसे लोग हैं जिनके पास न फीचर फ़ोन है न स्मार्टफोन है।
हम्म। और वहाँ तक आप पहुँच पा रहे हैं।
अगर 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 उनको अगर अपना अगर कुछ चीज़ खरीदना हो, अगर उनके बैंक अकाउंट में पैसा होगा, क्योंकि बहुत सारे सरकारी कार्यक्रम के तहत उनके पास पैसे दिए जाते हैं, या यदि यदि कहीं पर काम करते हैं तो अभी तो सभी को कहा जा रहा है कि आप आप बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करें।
हम्म। जी जी। हम्म हम्म बैंक अकाउंट खोलिए। बिल्कुल।
कोई अगर फैक्ट्री में काम करता है तो उसको कहा जाता है, फैक्ट्री के मालिक को कहा जा रहा है कि आप बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करें।
हम्म।
उसी तरीके से कोई अगर अगर एग्रीकल्चर में भी है तो वहाँ भी कह रहे हैं कि भाई कि आप अपने अपने लोगों को आप बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करें।
हम्म।
बैंक में ट्रांसफ़र कर दें, लेकिन उसके बाद से वो पैसे कैसे उस पैसे का उपयोग अपने रोज़मर्रा जीवन चलाने में करेगा, उसके लिए ये काफ़ी उपयोगी होगा, क्योंकि ना उसके पास स्मार्टफोन है और ना उसके पास फीचर फ़ोन है, उसके पास सिर्फ तो है तो है आधार है और आधार है और अपना फिंगरप्रिंट है।
हम्म।
तो आधार और फिंगरप्रिंट के द्वारा वो पेमेंट कर सकता है। तो ये एक बहुत बड़ी सुविधा हो जाएगी लोगों
तो आप कह रहे हैं कि अगर मेरे पास केवल मेरा एक बैंक अकाउंट है और मेरे पास मेरा आधार कार्ड है तो फिर मुझे फ़ोन ले जाने की भी ज़रूरत नहीं। अगर मैं घर पे भूल भी गया हूँ और किसी जगह पे जा कर के ट्रांजैक्शन करना चाहता हूँ और अगर उसके पास ये डिवाइस है और ये डिवाइस आपने बताया कि दो हज़ार रुपये का है, तो मैं एज्यूम करता हूँ कि जितना दुकानदार हैं वो बहुत आसानी से इसको ख़रीद करके अपने पास रख सकते हैं, तो मुझे कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। बस मैं अच्छा केवल अंगूठा लगाना है या किसी भी उंगली का प्रयोग कर सकते हैं? आधार में तो मेरी दसों उंगलियां रजिस्टर्ड हैं।
यस, हाँ, तो ये अब आपने बड़ा बहुत ही अच्छा सवाल किया कि आधार के साथ क्या है कि दसों में से कोई भी उंगली इस्तेमाल कर सकते हैं। और यही नहीं, हम लोग अभी इस पर भी काम कर रहे हैं कि अब अब बहुत सारे एक मोबाइल फ़ोन ऐसे भी आ रहे हैं, आने शुरू हो गए हैं, जिसमें कि यहाँ पर एक आइरिस एक कैमरा लगा रहेगा।
हम्म।
तो अगर वो आयरिस कैमरा वाला अगर मोबाइल फ़ोन हो तो फिर इसकी भी ज़रूरत नहीं है।
ठीक है। हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
और सीधे अपना आधार नंबर डाल करके, हाँ, तो क्योंकि आधार में दसों उंगलियों के निशान मेरे पास हैं और आयरिस भी है, तो दसों उंगली में से कोई भी उंगली या आयरिस दे करके भी अपना आधार का जो ये ट्रांजैक्शन है वो किया जा सकता है।
चूँकि आधार में वो डेटा पहले से ही है। हम्म।
एक और महत्वपूर्ण बात मैं आप यहाँ पर बताना चाहूँगा कि देश में करीब करीब 40 करोड़ आधार नंबर से उनके बैंक अकाउंट लिंक हो गए हैं।
हम्म। चालीस करोड़।
हाँ, तो ये एक बहुत बड़ी संख्या है। अगर आप देखें कि पूरे देश में करीब पचासी करोड़ लोग करीब एडल्ट होंगे, उसमें से करीब करीब 40 करोड़ लोगों के आधार नंबर किसी न किसी बैंक अकाउंट से जुड़ गए हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ये जो 40 करोड़ जो लोग हैं वो आधार पेमेंट के द्वारा, आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम के द्वारा वो अपना फिंगरप्रिंट या आयरिस दे करके और आधार नंबर दे करके कहीं भी वो अपना पेमेंट कर सकते हैं।
अच्छा पांडे जी, एक चीज़ और कि अगर मेरे पास आधार नंबर है और वेंकट के पास मान लीजिए उनका आधार नंबर है और मैं अपने आधार से वेंकट के आधार नंबर के ज़रिए कुछ पैसे भेजना चाहूँ तो क्या ये भी संभव है?
यस, क्योंकि अगर मान लीजिए कि श्री वेंकट जी के पास अगर उनके पास भी अगर इस तरह का अगर डिवाइस हो अगर, तो अब अब आप जाएँ उनके पास और उनके पास ये अपना फिंगरप्रिंट और आधार नंबर दे करके अंगूठा लगा दें आप अपना, आपके अकाउंट से पैसा उनके अकाउंट में पैसा चला जाएगा ये, तो ये संभव है।
हम्म।
इसके अलावा और अभी हम लोग एक यूपीआई और यूएसएसडी इस पे भी काम कर रहे हैं, जिसमें कि कोई फीचर फ़ोन या स्मार्टफोन पे अगर आधार नंबर अगर एक दूसरे का हो अगर, तो आधार टू आधार पेमेंट ये बड़े एक सिक्योर तरीके से हो सकता है।
हम्म। तो सिक्योरिटी का सवाल, हाँ वेंकट, तो सिक्योरिटी का सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि लोग कह रहे हैं कि ये चीज़ें सिक्योर हैं, मेरा डेटा तो कम से कम नहीं चला जाएगा। वो एक डर हमेशा लगा रहता है कि हमने अपनी उंगली की छपाई दी और मेरा पूरा का पूरा बैंक का जो डेटा है या मोबाइल का जो डेटा है वो दूसरा दुकान वाले के पास चला जाए, ये एक अप्रीहेंशन होता है।
Well, absolutely. In fact, uh, this has been also dealt. In fact, government is also looking towards that. Uh, we'll be slipping into a short break. After the break, we'll be coming back. Uh, uh, we'll be having some interesting questions from the uh, viewers as well. And then even we have certain questions related to the aspects if what if a smartphone is also not there for, a, for a, uh, near the merchant. Stay tuned. Don't go anywhere.
Losing a lot on transaction fees? Become a member of the BSE and pay 99% less. BSE, experience the new.
Sensex is sensational, is the darling of everyone. I am Vallabh Bhansali. I've been associated with the BSE since 1981. Come, feel the financial pulse of the nation.
S&P BSE Sensex, India's index, the world tracks.
To benchmark against Sensex is to benchmark against 30 best Indian companies. I am Dinesh Thakkar. I am associated with BSE since 1987. Come, feel the financial pulse of the nation.
S&P BSE Sensex, India's index, the world tracks.
Mood of the nation is always in tandem with Sensex. I am Ketan Marwadi and have been associated with BSE since 1990. Come, feel the financial pulse of the nation.
S&P BSE Sensex, India's index, the world tracks.
Increase your playing field. Introducing S&P BSE 100, India's most broad-based derivatives traded index.
India's fastest currency derivatives exchange is here. BSE CDX, powered by Bolt Plus.
Welcome back to Economy Today. Let's take the questions which we are getting on Twitter and Gmail handles. Uh, let's begin with the first question, which is on Twitter handle. Let's have a look at that first tweet at this moment, and this is in Hindi.
क्या आधार बेस्ड पेमेंट करने के लिए हमेशा आधार कार्ड अपने पास रखना ज़रूरी है? ये मितेश विशेष जानना चाहते हैं।
देखिए, अगर आधार इनेबल सिस्टम से अगर पेमेंट करना हो तो आपको आधार नंबर याद रहना चाहिए। आधार कार्ड आपके पास होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आधार नंबर याद है, ये बारह डिजिट का एक आधार नंबर है, अगर वो याद है तो अपना आधार नंबर एंटर करें इस तरह के डिवाइस में और अपना फिंगरप्रिंट दें और अमाउंट एंटर करें, पैसा आपके अकाउंट से निकल करके जो दुकानदार है उसके दुकानदार के अकाउंट में पैसा चला जाएगा।
पांडे जी, ये जो अपरेटस आपके पास, शायद उसको भी आप सिंप्लीफाई करने की कोशिश कर रहे हैं, शायद अलग से अपरेटस जो आप लगा रहे हैं अभी वो शायद भविष्य में लगाना ना पड़े, इनबिल्ट हो जाए फ़ोन में।
हाँ, लेकिन ये देखिए, ये हमारा एक हमेशा एक रिसर्च और डेवलपमेंट का काम चलता रहता है।
हम्म हम्म हम्म
हम अनेक कंपनियों के साथ काम कर रहे हैं।
हम्म।
अब इसमें थोड़ा सा वक्त लगेगा। हम तो आइडियली जैसे जैसे कि मैंने कहा कि अभी बहुत सारे स्मार्टफोन में आइरिस स्कैनर ऑलरेडी आ गया है, तो उसमें तो अलग से डिवाइस लगाने की ज़रूरत ही नहीं रहेगी।
जी जी।
सिर्फ आप आप इस, इस स्मार्टफोन की तरफ एक बार अपना आइरिस को देखें और आधार नंबर दें, उससे भी हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म। आइडेंटिफाई हो जाएगा।
उसके बाद से हम लोग अभी कुछ कंपनियों के साथ काम कर रहे हैं, हो सकता है इसमें कुछ समय लगेगा क्योंकि इस तरह के जब डेवलपमेंट की काम होता है तो कुछ टाइम लगता है। हम ये भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि स्मार्टफोन टेक्नोलॉजी भी काफ़ी तेज़ी से बदल रहा है। जो चीज़ हम दो साल पहले सोच नहीं पाते थे वो आज संभव हो पा रहा है। तो हमें लगता है क्या कि अब कुछ दिनों के बाद इस स्मार्टफोन में ही एक फिंगरप्रिंट स्कैनर भी लग सकता है, जिससे कि अलग से इसकी भी ज़रूरत ना हो, लेकिन उसमें कुछ समय लगेगा, लेकिन तब तक के लिए ठीक है, तब तक के लिए हमें रुकने की ज़रूरत नहीं है।
जी। और जी।
हम इस जो ए ई पी एस का जो, जो हमने अभी ये जो सिस्टम बनाया है, इसको हम, इसका हम उपयोग कर सकते हैं।
और ये जो फिंगरप्रिंट स्कैनर जो आप अभी दिखा रहे हैं रेड कलर का, क्या वो सारे बैंकिंग सिस्टम से लिंक हो चुका है और किसी भी बैंक से किसी भी बैंक का जो मनी है ट्रांसफ़र वो हो सकता है, या अभी भी इस सिस्टम से कुछ लोग बाहर हैं?
देखिए, हम लोग, हम लोग एक जो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है उनकी एक यंत्रणा है एस टी क्यू सी, और हम उनके द्वारा हम इस तरह के अनेक जो डिवाइसेस हैं उसको हम सर्टिफाई करते हैं।
हम्म हम्म ठीक है।
उसमें अलग-अलग मैन्युफैक्चरर्स आते हैं, उनको हम सर्टिफाई करते हैं। एक बार अगर वो डिवाइस सर्टिफाइड हो जाए तो फिर तो पूरे आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम में काम करेगा।
हम्म
मतलब कि ये जो डिवाइस है इसको बैंकिंग सिस्टम भी रिकॉग्नाइज करेगा, आधार भी रिकॉग्नाइज करेगा, मर्चेंट भी रिकॉग्नाइज करेगा और लोग भी इसको रिकॉग्नाइज करेंगे। तो ये एक स्टैंडर्ड है।
हम्म, और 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 उस सिस्टम में सारे के सारे बैंक शामिल हो चुके हैं? वो मेरा सवाल था कि जितने भी पचास से ज़्यादा बैंक हैं वो सब के सब उस प्लेटफॉर्म पे आ चुके हैं?
हाँ, करीब करीब मेजॉरिटी ऑफ बैंक्स जो है, कम से कम जितने नेशनलाइज बैंक और मेजर प्राइवेट बैंक्स हैं वो सब आ गए हैं।
ओके।
अनेक प्रकार के जो रीजनल रूरल बैंक्स हैं वो भी आ गए हैं और जो कोऑपरेटिव बैंक्स हैं वो भी धीरे धीरे आ रहे हैं।
हम्म।
कल ही इस बारे में एक मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में मिनिस्टर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने एक मीटिंग ली जिसमें कि आरबीआई के लोग थे, बैंक के लोग थे।
जी जी। हम्म
तो अब ये कहा गया है कि जितने जो छोटे छोटे बैंक हैं, क्योंकि अगर छोटे बैंक हैं तो हो सकता है कि उनका आउटरीच गांव में ज़्यादा होगा और गांव में इस तरह की सुविधा पहुंचाना काफ़ी आवश्यक है।
हम्म हम्म। जी।
तो उनको कहा गया है कि जो जो बैंक जो भले ही नेशनलाइज ना हो, भले ही छोटे बैंक हो, उन सबको इस प्लेटफॉर्म पर लाने की ज़रूरत है। और आधार के तरफ से, यूआईडीएआई के तरफ से हमने सभी को ये ऑफर दिया हुआ है, सभी को ये फैसिलिटी दी है।
जी।
बैंक कभी भी चाहें, कोई अगर बैंक अगर छूटा हुआ हो तो कभी भी वो हमारे इस सिस्टम से जुड़ सकता है।
हिस्सा बन
Let's have a look at other question on Twitter itself. So this is the second tweet we've got, and let's have a look at that tweet now.
और आधार जो माइक्रो एटीएम से ग्रामीण इलाकों में रहने वाले लोगों को विशेष फ़ायदा पहुंचाने के लिए सरकार क्या करेगी? और ऐसा पहले से हो रहा है कि माइक्रो एटीएम के ज़रिए चाहे वो आ, कुछ पेमेंट्स हों या फिर बैंकिंग सुविधाएं हों वो लोगों तक पहुंच रही हैं, लेकिन क्या कुछ और किया जा रहा है सरकार की तरफ से?
देखिए, ये माइक्रो एटीएम का जो सिस्टम था ये कैशलेस अभियान के पहले का, ये पहले के समय में थोड़ा सा ये था कि अगर गांव के लोगों को अगर कैश पहुंचाना है तो हम कैसे पहुंचाएं।
जी जी।
तो उसके बारे में जैसा मैंने पहले बताया कि करीब करीब एक लाख दस हज़ार बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट ये माइक्रो एटीएम लेकर के गांव-गांव में वो कैश बांटते थे, आधार नंबर और, और उनका फिंगरप्रिंट लेकर के। लेकिन चूंकि अब हम कैशलेस अभियान की तरफ जा रहे हैं तो हमें तो इस चीज़ को प्रमोट करना है कि लोगों को कैश की ज़रूरत कम से कम पड़े और हम दूसरी सुविधा एक ऐसा हम इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करें जिससे कि लोगों को बिना कैश निकाले हुए सीधे उनके बैंक अकाउंट से पैसा उनके दुकान में चला जाए। तो ये हमें इस व्यवस्था को हमें ज़्यादा इंकरेज करना है।
Right. Let's have a look at other question. This is our first Gmail today. This is on Gmail. Let's have a look at that question too now.
और अगर मेरे बैंक खाते में पूरा नाम और आधार कार्ड में आखिरी नाम नहीं लिखा है तो मेरा आधार से खाता जो है वो आधार से लिंक हो सकता है? ये तो मेरे ख्याल से आ,
नहीं, देखिए इसके बारे में मैं कहना चाहूँगा कि देखिए आधार, अपना आधार कैसे आप बैंक में लिंक कराएंगे, इसके लिए आपको एक बार बैंक में जाना पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म
बैंक में अपना आधार कार्ड लेकर के जाएं और वहाँ पर जाकर के आप अपने ब्रांच मैनेजर हैं उनको बताएं कि देखिए मेरा, मेरा अकाउंट नंबर ये, ये है और मेरे पास ये आधार है, कृपया मेरा ये आधार नंबर वो मेरे अकाउंट से लिंक कर दीजिए। ठीक है। अब सभी बैंक ब्रांच में इस तरह का एक बायोमेट्रिक मशीन है, तो वहाँ पर वो आपका अंगूठा लेंगे और उसके बाद से आपका नाम वगैरह एंटर करके और उसके बाद से वो लिंक कर देंगे।
हाँ होता है।
अगर नाम में अगर थोड़ा बहुत अगर, अगर चेंज है, अगर हल्का सा चेंज है तो वो इस चेंज को बैंक मैनेजर अपने डिस्क्रिप्शन पर, अपने बैंक के स्तर पर उसको रेक्टिफाई कर सकते हैं।
जी जी। रेक्टिफाई कर सकता है। हम्म।
Let's have a look at other question on Gmail itself. This is the second Gmail of the show. Is biometric oblique digital payments safe? <laughs> CN Trivedi. Now we are talking about the security aspect as well, Mr. Pandey.
देखिए, जहाँ तक कि ये biometric through Aadhaar enable payment system है, मैं यही अभी विश्वास दिलाना चाहूँगा कि ये सिस्टम पिछले देश में तीन साल से चल रहा है और करीब करीब हर महीने छः सात लाख लोगों इसका फ़ायदा उठा रहे हैं through the biometric payment system. इसके अलावा करीब करीब देश में रोज़ करीब सवा करोड़ लोग ये बायोमेट्रिक दे करके अलग अलग तरह के काम करते हैं।
हम्म।
जैसे आपने देखा होगा कि बहुत सारे सरकारी कार्यालयों में बायोमेट्रिक अटेंडेंस सिस्टम लग गया है, लोग अपना अंगूठा देते हैं, अपना अटेंडेंस प्रूव करते हैं।
जी जी।
इसी तरीके से लोग अपना बायोमेट्रिक देकर कहीं पर बैंक अकाउंट खोलते हैं। अभी आंध्र प्रदेश में उनके करीब अट्ठाईस हज़ार राशन के दुकान हैं। उस राशन के दुकान पर लोग अपना बायोमेट्रिक दे करके अपनी आइडेंटिटी सिद्ध करते हैं, जिससे कि राशन उन्हीं को मिले, कोई दूसरा आदमी उनका राशन न ले जाए। ठीक है।
हम्म हम्म हम्म।
अब रास अब आंध्र प्रदेश में उन्होंने जो मैं उन्हें जो, जो स्कीम अभी जो आपको बताया, ये ऑलरेडी आंध्र प्रदेश में चालू किया जा चुका है।
अच्छा।
तो इस तरह की पूरे जो ये यंत्रणा है और ये जो सिस्टम है पिछले करीब एक करीब तीन साल से चल रहा है और इसमें हमें अभी तक एक किसी भी, चूँकि ये बायोमेट्रिक बेस है तो मैं तो कहूँगा कि जो बाकी जो अन्य सिस्टम है उससे ज़्यादा सिक्योर है। क्योंकि अगर आपने अगर मान लीजिए कि कोई दूसरा सिस्टम किया, हो सकता है कि आपका पासवर्ड चोरी हो जाए, हो सकता है कि कोई पिन चुरा ले। अगर मान लीजिए डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड में तो पिन को संभालना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म।
लेकिन एक बायोमेट्रिक एक ऐसी व्यवस्था है कि इसको थोड़ा सा चुराना थोड़ा चुराना ज़रा मुश्किल है।
आपके बिना काम चल ही नहीं सकता।
मैं नहीं कहूँगा कि नामुमकिन है, लेकिन थोड़ा मुश्किल है।
हम्म।
तो इसलिए मैं कहूँगा कि बाकी व्यवस्था से थोड़ा सा ज़्यादा ये सिक्योर है।
अगले जीमेल की तरफ निगाह डालते हैं। जीमेल और ट्विटर दोनों ही ज़रियों से सवाल लगातार इस कार्यक्रम में हम शामिल कर रहे हैं। आइए देखते हैं हमारा अगला जीमेल। और बहुत सारे लोगों के फिंगरप्रिंट उनके आधार से मैच नहीं कर रहे हैं, जिससे कि ट्रांजैक्शन में दिक्कत आ रही है। इसमें क्या किया जाए? ऐसा होना तो नहीं चाहिए क्योंकि फिंगरप्रिंट तो आपके अपने हैं।
देखिए, ये इसमें दो तीन तरह के प्रॉब्लम्स आते हैं कि मान लीजिए कि कोई गया और अपना फिंगरप्रिंट दिया, अगर ठीक से अगर ये ना अगर ठीक से अगर इसको रखा नहीं गया, ठीक से अगर फिंगरप्रिंट को अगर, तो हो सकता है कि उस समय में कुछ तकनीकी डिफ़िकल्टी हो जाए कभी, या कभी-कभी कम्युनिकेशन लिंक है, उस लिंक में कहीं पर खराबी हो जाए तो उनको लगेगा कि भाई मेरा मैच नहीं कर रहा है और फेलियर आ रहा है, तो वो भी एक फेलियर है।
हम्म। जी जी। हम्म। हम्म हम्म
इसके अलावा कभी-कभी हो सकता है कि लोगों के अंगूठे काफ़ी थोड़ा सा घिस गए होंगे, तो उस स्थिति में हम लोगों को ये रिकमेंड करते हैं कि वो किसी भी आधार केंद्र में, मतलब गांव-गांव में आधार केंद्र खुल गए हैं, कॉमन सर्विस सेंटर पे आधार केंद्र चालू हैं, करीब आज के देश में करीब चालीस हज़ार केंद्र पे आधार का इनरोलमेंट हो सकता है, वहाँ पर जाकर के अपना वो बायोमेट्रिक अपडेट करवा लें।
हम्म हम्म। जी। अच्छा।
मतलब कि हो सकता है क्या कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो कुछ लोगों का, मैं नहीं कहूँगा कि काफ़ी बड़े स्केल में, लेकिन कुछ लोगों का हो सकता है कि बायोमेट्रिक इसमें दिक्कत आ रही हो, तो हम लोग ये रिकमेंड करते हैं कि आप जाकर के दोबारा अपना एक बार बायोमेट्रिक दे करके अपडेट करा लें, जिससे कि भविष्य में ये समस्या आपको झेलना ना पड़े।
हम्म। चलिए, तो बायोमेट्रिक अपडेशन आप करा लें और अगले ट्वीट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला ट्वीट किसका है और इस कार्यक्रम में आधार बेस्ड जो ट्रांजैक्शन सिस्टम है उसके बारे में क्या जानना चाहते हैं। एक बार स्कैनिंग के बाद कितने ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं? देखिए कितना धीरे धीरे इंटरेस्ट लोगों का बढ़ रहा है अब।
देखिए, हमारा हमारा डायरेक्शन बड़ा स्पष्ट है।
हम्म।
आधार के द्वारा आप एक समय में एक ही ट्रांजैक्शन कर सकते हैं।
हम्म।
यदि आपका आधार नंबर और अंगूठा लेकर के अगर उसी को लेकर के अगर वो बार बार अगर कोई करे अगर, तो वो कानूनन वो अपराध है। और मतलब कि अगर मान लीजिए कि हमने एक बार गया और हमने कोई पचास रुपये की चीज़ खरीदी और वो पचास रुपये की चीज़ खरीदी और हमने एक बार अंगूठा दे दिया, तो बस उसी ट्रांजैक्शन के लिए वो वैलिड है। वो ऐसा नहीं कि एक बार मैंने उसको कॉपी कर नहीं सकते।
और उस उसको कॉपी तो नहीं कर सकते?
हमारे सिस्टम में ऐसा है कि, कि अगर एक तो कॉपी मतलब कि करना बड़ा मुश्किल है, अगर किसी ने कुछ अगर कोशिश भी की तो ये कानूनन एक बहुत बड़ा अपराध है, जिसके लिए तीन साल की सज़ा जो नया आधार एक्ट बना है, आधार का कानून बना है, उसके तहत उसका उसमें प्रावधान है।
चलिए साहब, तो ये ये बड़ी बात है कि अगर आप कोई भी गड़बड़ी करने की भी कोशिश करते हैं और लोगों का दिमाग चलता है, जिस तरह से डिमोनेटाइजेशन ड्राइव के ज़रिए हम देख रहे हैं, लोग बहुत सारे लोग अलग अलग तरीके से आ, आ, अपना माइंड अप्लाई कर रहे हैं कि कैसे आप पुराने जो नोट हैं उनको नए में बदलें, कैसे आप काले धन को सफ़ेद करें। तो अगर आप आधार के ज़रिए भी कुछ भी छेड़छाड़ करने की कोशिश करते हैं तो साहब आपको तीन साल की कैद हो सकती है। अगले ट्वीट की तरफ चलते हैं या फिर जीमेल अगर हमारे पास है इस कार्यक्रम में आधार पेमेंट जो बेस सिस्टम है पेमेंट का उससे जुड़ा हुआ, आपके बैंक खाते को आधार से जोड़ने पर क्या इसमें सुरक्षा चूक होने की कोई संभावना है? हालांकि ये रिपीटेशन होगा लेकिन फिर भी लोग बार बार पूछ रहे हैं सुरक्षा को लेकर, तो एक बार क्लैरिफाई किया जा सकता है।
नहीं, लोगों लोगों के मन में अगर कोई भी एक जब नया सिस्टम आता है, और ख़ास करके कोई अगर इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम आता है, तो लोगों के मन में इस तरह के संदेह की काफ़ी संभावना स्वाभाविक है ये।
जी, स्वाभाविक तौर पे आते हैं।
और इसके बारे में मैं ये आश्वस्त कर देना चाहूँगा कि ये आधार का बायोमेट्रिक जुड़ जाने के बाद ये उनका एक जो अकाउंट है या उनका जो बैंक अकाउंट है वो ज़्यादा सिक्योर हो गया है।
हम्म
मतलब कि जैसे हम सिक्योरिटी के लिए क्या कहते हैं कि आप उसमें आप अपना पासवर्ड को स्ट्रेंथन करें, आप उसमें कुछ पिन लगा दें, या टू फैक्टर और थ्री फैक्टर ऑथेंटिकेशन की भी बात कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म
हम ये कहना चाहेंगे कि अगर ये अगर बायोमेट्रिक अगर आधार अगर जुड़ गया है तो एक्चुअली ये Aadhaar is an additional factor of authentication.
जी।
एक जो है सो एक अतिरिक्त फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन है, जिससे इसकी सुरक्षा में बढ़ाव ही आता है, उस पर सुरक्षा में मतलब के कमी होने का कोई सवाल नहीं है उसमें।
Let's take other question. I think it's on Gmail. Mayur Sonawal, let's have a look at that question too.
On Twitter.
चलिए अगला सवाल ट्विटर के ज़रिए फिर से, अगर मेरे पास दो बैंक अकाउंट हैं तो पैसे कौन से अकाउंट से जमा होंगे या वहाँ से ट्रांजैक्शन किस अकाउंट से आप करेंगे?
ये एक बहुत ही बढ़िया सवाल है।
हम्म।
आप जब जब पेमेंट करेंगे तो मान लीजिए कि आपके पास दो बैंक अकाउंट हैं और आपने दोनों बैंक अकाउंट को आधार से जोड़ रखा है, तो जब आप पेमेंट करेंगे तो आपको वो जो हमने जो सॉफ्टवेयर बनाया है जो इस तरह के डिवाइस पे लगेगा, उस पर आपको बैंक चूज करना पड़ेगा। मान लीजिए कि मेरा एक bank account State Bank of India है और दूसरा बैंक अकाउंट आईसीआईसीआई बैंक में है, तो हमें पहले अपना आधार नंबर एंटर करना पड़ेगा, उसके बाद से मेरा bank account name, bank account number याद रखने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
उसमें लगाया कि State Bank of India, ICICI bank, तो एक ड्रॉप डाउन मेनू होगा, उसमें से हम अपना एक बैंक चूज कर लेंगे और उसके बाद से अमाउंट जो जो जितने रुपए का मैंने सामान खरीदा है वो अमाउंट एंटर कर देंगे और उसके बाद अपना अंगूठा दे करके ये ट्रांजैक्शन हो जाएगा।
जी।
ये
We have another question on Twitter. Let's have a look at that question too on the Twitter handle. How much charges for Aadhaar linked payment system? This is another question.
देखिए, अभी तो आधार लिंक पेमेंट कंप्लीटली ये फ्री है। हमने सबको स्पष्ट किया है कि अभी इसको कोई चार्ज ना करे। जैसे अभी डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड पर पहले चार्ज लगाए जाते थे। आपने डेबिट कार्ड से अगर दो हज़ार रुपये का सामान खरीदा तो शायद वो बीस रुपये शायद उनका एक वन परसेंट या कहीं पर zero point seven five percent है, वो पहले लगाया करते थे। अभी सरकार ने इकतीस दिसंबर तक उसमें उसको माफ़ कर दिया है। लेकिन जहाँ तक कि आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम का है, ये जो खरीदार है या कस्टमर के लिए कंप्लीटली फ्री है।
बैंकिंग ट्रांजैक्शन भी नहीं लगेगा।
हाँ हाँ, उसमें उनको पैसा नहीं लगेगा। और हमने ये भी कहा है कि जो दुकानदार है उसको भी पैसे नहीं लगने चाहिए इसके। कभी कभी क्या होता है कि कस्टमर को पैसा नहीं लगता है, लेकिन दुकानदार से जो बीच में जो जो कंपनियां हैं या जो बैंक है वो शायद उनसे आधा परसेंट कभी एक परसेंट वो दुकानदार से पैसा ले लेते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
हमने बड़ा स्पष्ट कर दिया इसमें कि ना कस्टमर को पैसे देने की ज़रूरत है, ना दुकानदार को पैसे देने की ज़रूरत है।
और पीओएस सिस्टम की तरह इसका कोई रेंटल, मंथली रेंटल नहीं है दुकानदार के लिए?
नहीं, इसका मंथली रेंटल तो ये दुकानदार तो खुद अपने दो हज़ार रुपये लेकर के अपना वो खरीद के लगा सकता है, और उसका अपना मोबाइल फ़ोन है तो इसमें किसी को रेंटल देने की भी ज़रूरत नहीं है।
खरीद लिया है तो फिर। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया पानी जी इस कार्यक्रम में आया और आपने देखा होगा किस तरह से वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस लोगों ने पूछे और मुझे उम्मीद है कि ज़रूर लोगों के मन में जो सवाल हैं उसका कुछ निराकरण करने में हम सफल ज़रूर हुए होंगे। तो फिलहाल आज के इस खास कार्यक्रम में सिर्फ इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा।
Well, uh, that's all for this show. Stay tuned to DD News for other updates. Thanks for watching. Namaskar.
नमस्कार।